Hey guys and welcome back. तो इस वीडियो के अंदर हम लोग HTML का Table Element देखने वाले हैं, यानी कि इस Table Element की हेल्प से हम लोग कोई भी टेबुलर डेटा को शो करा सकते हैं, जिसके अंदर हम लोग के पास एक रो होगा, एक कॉलम होगा, यानी कि कुछ इस तरह का डेटा जिसके अंदर हम लोग के पास यहाँ पे रो है और यहाँ पे हम लोग के पास कॉलम है। तो इस टाइप के डेटा को शो कराने के लिए हम लोग के पास HTML के अंदर एक एलिमेंट होता है टेबल नाम का, जिसका हम लोग यूज़ करने वाले हैं, जिस, जिसको अभी हम लोग सीखने वाले हैं। तो यहाँ पे हम लोग का एक टेबल का कोड लिखा हुआ है, इस कोड को ही देख के हम लोग समझेंगे कि हम लोग का टेबल क्या होता है। तो इस टेबल के अंदर सबसे पहले, सबसे पहला जो हम लोग का टैग होता है, सबसे आउटर मोस्ट टैग, वो हम लोग का एक टेबल का ही टैग होता है, जिसके अंदर हम लोग का टेबल का ओपन टैग होता है और उसके बाद टेबल का क्लोजिंग टैग होता है। इस टैग की हेल्प से ये पता चलता है कि इसके अंदर अब जितनी भी चीज़ें होंगी वो हम लोग का इस टेबल का एलिमेंट होगा या फिर उस टेबल की डेटा होगी। ठीक, अब इस टेबल टैग के अंदर जो हम लोग के पास सबसे पहला टैग होता है वो होता है हम लोग का T R tag. T R tag का मतलब होता है टेबल रो, यानी कि अपने टी आर की हेल्प से हम लोग अपने टेबल के अंदर रो को क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे एक टेबल क्रिएट कर दिया। अब इस टेबल के अंदर मेरे पास एक भी रो नहीं है और एक भी कॉलम नहीं है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सबसे पहले एक टी आर टैग क्रिएट करेंगे। ये टी आर टैग क्या करेगा, ये टी आर टैग हम लोग के इस टेबल के अंदर एक रो क्रिएट कर देगा। तो करंट में अगर हम लोग देखें तो ये हम लोग का एक टेबल ही है और इस टेबल के अंदर केवल एक ही रो है हम लोग के पास। ठीक, ये केवल एक रो है। बट हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने एक और टी आर क्रिएट कर दिया यहाँ पे, यानी कि ये भी टी आर हम लोग का टेबल रो ही है। तो अब क्या हुआ, हम लोगों के पास एक ये टेबल है जिसके अंदर हम लोग के पास दो रो है। तो यहाँ पे क्या होगा, ये हम लोग का टेबल बीच से ऐसे बढ़ जाएगा। इसके अंदर यहाँ पे हम लोग के पास पहला रो आ गया और ये हम लोग के पास दूसरा रो आ गया। ठीक, अब क्योंकि हम लोगों ने रो तो क्रिएट कर लिया, अब हम लोग के टेबल के अंदर कॉलम्स भी होते हैं। जैसे ये हम लोग के पास एक टेबल है जिसके अंदर हम लोग के पास एक रो है, दो रो है और यहाँ पे हम लोग के पास एक कॉलम है, दो कॉलम है, यानी कि इस यानी कि इस टेबल के अंदर हम लोग के पास दो रो दो कॉलम है। ठीक, टू इंटू टू का हम लोग का ये टेबुलर है। सेम चीज़ हम लोग यहाँ पे भी क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों ने सबसे पहले टी आर टैग से दो ठो टेबल रो क्रिएट कर लिया। अब जैसे ही हम लोगों ने रो क्रिएट किया टी आर टैग की हेल्प से, उसी तरह हम लोग के पास कोई टी सी करके टैग नहीं होता है टेबल रो, बल्कि हम लोग के पास डायरेक्ट एलिमेंट को स्टोर करने के लिए ही टैग होता है। जैसे कि यहाँ पे हम लोगों के पास एक टी एस टैग है। ये टी एस टैग क्या करता है, इस टी एस टैग की हेल्प से हम लोग का टेबल हेडर सेल क्रिएट होता है, यानी कि इसकी हेल्प से हम लोग का टेबल हेडर सेल क्रिएट होगा, यानी कि एक रो के अंदर हम लोग के पास जो ये दो ठो कॉलम है इसको हम लोग यहाँ पे सेल बोलते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों ने तीन टी एच यूज़ किया हुआ है, यानी कि अब क्या होगा, हम लोग के इस टेबल के अंदर सबसे पहले वाले रो में, यानी कि इस वाले रो में हम लोग के पास तीन सेल क्रिएट हो जाएंगे, एक सेल, दो सेल और तीन सेल, ठीक। अब पहले वाले सेल के अंदर हम लोग का नेम स्टोर हो जाएगा, दूसरे वाले सेल के अंदर हम लोग का रोल स्टोर हो जाएगा और तीसरे वाले सेल के अंदर हम लोग का मूवी स्टोर हो जाएगा। बट यहाँ पे जो हम लोगों ने यूज़ किया हुआ है टैग, वो हम लोग का टेबल हेडर सेल है, यानी कि टी एस टैग के अंदर जो भी हम लोग डेटा लिखेंगे वो हम लोग का थोड़ा सा बोल्ड दिखाई देगा, यानी कि हम लोग के टेबल के सबसे टॉप में एक हेडर होता है जिसके बेसिस पे ही हम लोग उसका डेटा स्टोर करते हैं। तो जो हम लोग का हेडर होता है उसको हम लोग टी एस टैग की हेल्प से लिखते हैं, ठीक। अब उसके बाद जो हम लोग का डेटा होगा टेबल के अंदर वो हम लोग टी डी टैग से लिखेंगे, यानी कि टेबल डेटा सेल। ये हम लोग का हो जाएगा टेबल डेटा सेल, यानी कि अब ये वाला जो डेटा है यहाँ पे हम लोग को जो आयरन मैन, टोनी स्टार्क और अगेन मूवी के अंदर हम लोग का आयरन मैन जो दिख रहा है, इन सारे डेटा को हम लोग टी डी टैग की हेल्प से लिखेंगे, न कि टी एस टैग की हेल्प से, ठीक। तो इस चीज़ को अब समझने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अपने कोड के अंदर आते हैं। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, अगेन सबसे पहले वी एस कोड ओपन करेंगे। तो अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, हम लोग सबसे पहले अपने इस वाले विंडो के अंदर यानी कि अपने ब्राउज़र के अंदर हम लोग इंस्पेक्ट को ओपन कर लेंगे, ठीक। अब हम लोग अपने वी एस कोड के अंदर आएंगे, ठीक। वी एस कोड के अंदर हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग टेबल क्रिएट करने वाले हैं। तो टेबल के लिए सबसे पहले हम लोग टेबल टैग का यूज़ करेंगे। अब अपने इस टेबल टैग के अंदर हम लोग को ये डिफाइन करना होगा कि हम लोग के टेबल में कितने रोज़ होंगे। तो सबसे पहले सपोज that मैं यहाँ पे तीन रो क्रिएट करना चाहता हूँ, तो मैं तीन बार टी आर टैग क्रिएट कर देता हूँ। तो ये क्या करेगा, ये हम लोग के लिए तीन रो क्रिएट कर देगा हम लोग के टेबल के अंदर, ठीक। करंट में वो रो हम लोग को विजिबल नहीं है, बट वो रो हम लोग का क्रिएट हो चुका है। यहाँ पे अगर हम लोग अपने इंस्पेक्ट करें तो हम लोग के पास तीन रो आ चुके हैं। अब क्या करना है, हम लोग को अपने रोज़ के अंदर डेटा को पुट करना है। तो सबसे पहले वाले रो के अंदर मैं क्या करता हूँ, मैं कुछ डेटा पुट करता हूँ अपने टी डी की हेल्प से, यानी कि अपने टेबल डेटा सेल टैग की हेल्प से। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले मैं आयरन मैन स्टोर करता हूँ और इसी टैग को मैं डुप्लीकेट करता हूँ और यहाँ पे मैं टोनी स्टार्क सेव करता हूँ, ठीक। अगेन मैं इस टैग का डुप्लीकेट करता हूँ और यहाँ पे मैं आयरन मैन, ये मूवी हो गई, ठीक, हम लोग की। अब हम लोग इसको सेव करते हैं।
तो जैसे ही मैंने सेव किया, ये हम लोग के पास एक टेबल रो क्रिएटेड हुआ है, जिसके अंदर हम लोग के पास एक कॉलम में आयरन मैन है, दूसरे कॉलम में टोनी स्टार्क है और तीसरे कॉलम में हम लोग का अगेन आयरन मैन लिखा हुआ है, ठीक। बट हम लोग को एक हेडर क्रिएट करना होगा जिसके कारण हम लोग को पता चलेगा कि इस टेबल के अंदर जो डेटा है वो डेटा क्या है, यानी कि हम लोग को एक हेडर चाहिए होगा। तो हेडर के लिए हम लोग क्या करेंगे, अपने टी आर टैग के अंदर हम लोग सबसे पहले टी एच टैग का यूज़ करेंगे, यानी कि टेबल हेडर। अब अपने इस टी एच के अंदर सबसे पहले मैं एक अपने नेम को स्टोर करूँगा और उसके बाद मैं यहाँ पे रोल स्टोर करूँगा और लास्ट में मैं यहाँ पे मूवी स्टोर करूँगा। अब अगर मैं इसको सेव करता हूँ तो ये देखिए हम लोग का टेबल हेडर डार्क में शो हो रहा है। अब क्योंकि हम लोग का जो टेबल हेडर वाला रो होता है वो हम लोग के टॉप में होना चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, इसको कट करूँगा और अपने टॉप पे रख दूँगा। अब अगर मैं इसको सेव करूँ तो ये देखिए हम लोग का टेबल क्रिएट हो गया है, जिसके अंदर हम लोग के पास तीन टाइप के डेटा होंगे, एक नेम होगा, एक रोल होगा, एक मूवी होगा। तो नेम के अंदर हम लोगों ने आयरन मैन को स्टोर कर लिया। अभी भी हम लोग के पास एक और टेबल रो है, तो इसके अंदर भी चलिए डेटा स्टोर कर देते हैं। टी डी कर देता हूँ मैं यहाँ पे इसका कैप्टन अमेरिका और इसका रोल है हम लोग का स्टीव रॉजर और इसकी मूवी भी हम लोग की मान लेते हैं कैप्टन अमेरिका ही है, ठीक। इसको सेव करते हैं तो ये देखिए हम लोग का टेबल क्रिएट हो गया है, जिसके अंदर हम लोग के पास तीन रोज हैं। अब अगर मैं बॉडी पे आकर के अपने इस पेन टूल की हेल्प से एक एक को इंस्पेक्ट करूं तो ये देखिए एक हम लोग का रो, दूसरा रो, तीसरा रो। पहले रो के अंदर जो हम लोग का डेटा है वो क्योंकि हम लोग का हेडर है इसलिए हम लोगों ने यहाँ पे टी एस टैग का यूज़ किया हुआ है, ताकि हम लोग का ये डिफरेंट दिखे हम लोग के टेबल डेटा से, ठीक, क्योंकि ये हम लोग का हेडर है। इससे ही पता चलेगा कि हम लोग के कौन से कॉलम के अंदर कौन सा डेटा है, इसलिए हम लोग का जो टेबल हेडर होना चाहिए वो डिफरेंट होना चाहिए। इसलिए हम लोग के पास टी एस नाम का एक टैग होता है जिसकी हेल्प से हम लोग टेबल हेडर क्रिएट करते हैं, ठीक। अब उस हेडर के अंदर हम लोग को डेटा स्टोर करना है तो हम लोग टी डी टैग का यूज़ कर लेंगे। तो होपफुली आपको समझ में आ गया हो कि हम लोग अपने HTML के अंदर टेबल कैसे क्रिएट करते हैं। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। तब तक के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.